है उसमें क्या दिया गया है। सबसे पहले तो EVOLUTION जो है वो तुरंत के तीन चार सालों की बात नहीं होती है। EVOLUTION एक क्रमिक विकास है, हिंदी में कहते हैं क्रमिक विकास, मतलब कि धीरे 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 जो है वो कोई ऑर्गेनिज्म जो है अपने अंदर कुछ फिजिकल चेंजेस लेकर आता है, जिसको कि हम फाइनली EVOLUTION का नाम देते हैं। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, एक बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल से इसको समझाने का कोशिश किया गया है। मान लेते हैं कि ट्वेल्व रेड बीटल्स का एक ग्रुप है, ठीक है। ऑब्वियसली देखो बीटल्स है तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा ना, तो उनमें वेरिएशंस तो आएंगे, उनमें वेरिएशंस आएंगे। और मान लेते हैं चलो वेरिएशन से ग्रीन बीटल्स आने लगे, ठीक है। अब क्या होगा इसमें, प्रॉब्लम, प्रॉब्लम तो नहीं कह सकते कि इसमें सिचुएशंस में क्या चेंजेस आएंगे। देखो कलर वेरिएशन हुआ, ठीक है, कलर वेरिएशन हुआ और कलर क्या हो गया, ग्रीन हो गया। इससे होगा क्या, क्रोज जो हैं वो ग्रीन कलर के बीटल्स को तो देख नहीं पाएंगे और इसीलिए उनको खा भी नहीं पाएंगे, ठीक है, और लाल वालों को आसानी से देख लेंगे। तो इससे होगा क्या कि there are, sorry, as a result there are more and more green beetles than red ones in the beetle population. तो यहाँ पर अपने आप ही ग्रीन बीटल की पॉपुलेशन जो है वो बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि उसको कैमोफ्लाज हो गया ना। आप, आप ये वर्ड का मतलब तो जानते होगे ना, कैमोफ्लाज। कैमोफ्लाज का मतलब होता है जो कलर की वजह से कहीं छिप जाते हैं, ठीक है। तो ये एक केस हो गया, ये पहला सिचुएशन हो गया। और पहला सिचुएशन जो है ये क्या है मैं आपको बता भी देता हूँ। ये नेचुरल सिलेक्शन, नेचर ने सिलेक्ट किया भाई ग्रीन बीटल्स को, ठीक है, और वो नेचर के सिलेक्शन की वजह से वो बचते चले आ रहे हैं, इसमें कोई इंसान का इंटरवेंशन तो है नहीं, ठीक है। सेकंड सिचुएशन में क्या होगा, कलर वेरिएशन फिर हुआ, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंटिन्यू हो रहा है तो उसमें कलर वेरिएशन फिर आएगा, और इस टाइम पे एक ब्लू कलर आ गया रेड की जगह, ठीक है। अब जो कौए हैं वो ब्लू कलर के बीटल को भी तो देख पा रहे हैं, तो और वो रेड कलर को भी देख पा रहे हैं, तो उनको खाना शुरू करेंगे, ठीक है। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है कि यहाँ पर ब्लू कलर का पॉपुलेशन जो है वो भी उतना ज़्यादा तो नहीं बढ़ पा रहा, रेड कलर के और ब्लू कलर के पॉपुलेशन का हिसाब किताब लगभग एक ही है, ठीक है। पर क्या होता है, अचानक से क्या करता है, एक हाथी आता है और वो पैर रख कर चला जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हो ना, एक एलिफेंट आता है, वो पैर रख कर चला जाता है, और होता क्या है उसमें, ज़्यादातर रेड वालों पे पैर रख कर चला जाता है, ठीक है। तो देखो कंफ्यूज नहीं होना, इस सिचुएशन को समझो। रेड बीटल्स हैं, ये केस अलग है और ये केस अलग है, ठीक है, इस सिचुएशन को समझना। रेड बीटल्स हैं, इनमें एक वेरिएशन आता है ब्लू, ब्लू कलर भी धीरे धीरे बढ़ रहे होते हैं, पर ब्लू कलर को क्योंकि क्रो देख पाते हैं, हाँ वैसे तो वो रेड को भी देख पाते हैं, पर ब्लू कलर में क्या है कि नया नया वेरिएशन आया हुआ है ना, तो उनका पॉपुलेशन अभी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है। पर क्या होगा कि एलिफेंट जो है वो पूरे रेड वालों में ही पैर रख कर चला गया है, तो अब रेड तो खत्म हो गए, अब बढ़ेंगे कौन, अब बढ़ेंगे तो ब्लू, ठीक है, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो the beetle population slowly expands again, but now the beetles are mostly blue. Why? Because already the red ones are killed by the elephant, right? ठीक है, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर हो गई बात, सब समझ में आ गया। पहला कंडीशन में क्या था, in first case the variation became common because it give a survivor advantage, right. इसका मतलब क्या है कि नेचुरली सिलेक्टेड हुआ था ना, ग्रीन बीटल आए और वो नेचुरली सिलेक्टेड हुआ। पर सेकंड सिचुएशन में क्या था, सेकंड सिचुएशन में क्या था, कलर चेंज को कोई खास एडवांटेज नहीं दिया गया, मतलब कलर चेंज होने से कोई खास एडवांटेज नहीं मिला, बल्कि, बल्कि ये एक accidental, it's simply a matter of accidental survival of beetles of one colour. आ रही बात, मैंने उसीलिए इंपॉर्टेंट चीज़ों को ही अंडरलाइन किया है। रेस्ट लाइंस को अगर नहीं भी पढ़ो चलेगा, पर पढ़ना चाहिए वैसे <coughs> सॉरी पढ़ना चाहिए <coughs> वैसे एनसीईआरटी को, <coughs> पर मैंने इंपॉर्टेंट चीज़ों को अंडरलाइन ऑलरेडी कर दिया। It was simply a matter of accidental survival of beetles, ऐसा कुछ कलर का लेना देना ही नहीं था। अब हाथी को थोड़ी पता है कि वो लाल वालों में पैर रख रहा है कि नीले वालों में पैर रख रहा है, समझ रही हो मेरी बात को। तो इसलिए उसने पैर रख दिया लाल वालों में, बच गई गए ब्लू वाले, तो ये किस्मत की बात है। Okay, so accidents in small populations can change the frequency of some genes in a population, correct. यहाँ पर एक वर्ड आप देख रहे होगे, मैं अभी आपको वर्ड एक्सप्लेन करूँगा। Uh, even if they give no survival advantage, they can lead to genetic drift. This is the notion of genetic drift which provides diversity without any adaptations. मतलब एक जीन को ज़्यादा प्रॉफिट मिला, दूसरे जीन को उतना प्रॉफिट नहीं मिला। प्रॉफिट किसी भी चीज़ से हो सकता है, एक्सीडेंटल हो सकता है, नेचुरल सिलेक्शन हो सकता है, राइट। अब एक थर्ड सिचुएशन को देखते हैं, ये भी इंटरेस्टिंग है। बुशेस जो है ना, उनको कुछ प्लांट डिजीज हो गया, अब बीटल पॉपुलेशन तो बढ़ रहा है भाई और बुश खत्म हो रहा है, तो खाएँगे क्या? Beetles are poorly nourished as a result. Average weight of adult beetle decreases from what it used to be. Average weight उनका कम होने लगा। पर कुछ सालों बाद प्लांट का डिजीज़ खत्म हो गया और खाना भी ठीक ठाक मिलने लगा, तो क्या होगा वेट बीटल्स का? आपको क्या लगता है? यहाँ देखो, खाना वाना कम हो गया तो बीटल्स बेचारे सूख कर कांटा हो गए, ठीक है। फिर उसके बाद अगर खाना सही से फिर मिलने लगेगा तो फिर उनका पॉपुलेशन, फिर उनका हेल्थ जो है वो बेटर होगा, यानी कि फिर वो जो है वो छोटे से उनका साइज बढ़ जाएगा, <coughs> बढ़ जाएगा थोड़ा, और वो सफिशेंटली वेल नरिश्ड हो जाएँगे, करेक्ट। तो ये तो सिंपल सी चीज़ें हैं, इसमें तो कोई खास साइंस लगाने की आप लोग को ज़रूरत नहीं है। क्लियर है काफ़ी कुछ सामने से, ठीक है, कि कैसे सिचुएशन के हिसाब से पॉपुलेशन में चेंजेस आते हैं, करेक्ट है। नाउ एक्वायर्ड और इनहेरिटेड ट्रेट के बारे में मुझे आप लोगों को बताना है, और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। Okay, what is acquired and inherited trait? तो क्लियर क्लियर बात हम अगर करें तो सबसे सिंपल बात यह है कि एक्वायर्ड ट्रेट जो होता है वो इंसान जो है वो कहीं से लेकर नहीं आता, बल्कि अपने लाइफ में गेन करता है उसको। उसके लाइफ में जो भी होती हैं उसकी पर्सनल एक्सपीरियंसेस वो एक्वायर्ड ट्रेट में आती हैं, पर इनहेरिटेड उसके पेरेंट्स से आते हैं, ठीक है, उसके एंसेस्टर्स से आते हैं। ओके, यहाँ आप लोगों ने थर्ड केस देखा था, याद है? तुम सोचोगे थर्ड केस तो सर आपने बीच में ही छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। थर्ड केस जो आपने देखा था ना बीटल्स का, उसका यूज़ यहाँ, यहाँ होगा। अगर देखो बीटल का वजन कम हो रहा है उसके स्टारवेशन की वजह से, तो उससे उसका डीएनए का तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला ना। ये कोई इनहेरिटेड ट्रेट तो है नहीं कि दुबले पतले बीटल्स के बच्चे भी दुबले पतले ही होंगे, ऐसा तो कुछ है नहीं। ओके, सो ये चेंज जो है वो जनरेशन टू जनरेशन इनहेरिट नहीं होगा, क्योंकि ये, ये एक एक्वायर्ड ट्रेट है, ये इनहेरिटेड ट्रेट नहीं है। ओके, मैं फिर अंडरलाइन कर रहा हूँ इंपॉर्टेंट पार्ट को। Experiences of an individual during its lifetime cannot be passed on its progeny and cannot direct EVOLUTION. मेरी एक्सपीरियंस है ना, मैंने अगर चूहे की पूंछ काट दी है तो चूहा जब रिप्रोडक्शन करेगा तो क्या उसके बच्चे की पूंछ कटी हुई होगी? नहीं, no, not at all. Okay, so this is clearly mentioned here also, the example of rat that you can also see. And what is an inherited trait? जो ट्रेट हम अपने लाइफ में one generation to another, another generation जाते हुए देखते हैं, that is inherited trait. Okay, समझ में आ गई बात? इसलिए ही this is the reason why the ideas of heredity and genetics जो कि हम अभी डिस्कस कर रहे हैं are very much essential for understanding EVOLUTION, right? Let's move forward. And so what are the different ways in which individuals with a particular trait may increase in a population? See, natural selection, another one is genetic drift लिख सकते हो आप, ठीक है। Why are traits acquired during the lifetime of an individual not inherited? Why? Because they are not changing, bringing any change in the DNA, in the gene, right? The traits are purely acquired or experienced. These are only experiences of an organism in its lifetime. It has nothing to do with the DNA or the gene of the organism. So how it will affect, right? <coughs> Why are the small numbers of surviving tigers a cause of worry from the point of view of genetics? Why? This is a very good question and quite easy also. The small numbers of surviving tigers, it's a cause of uh, tigers, a cause of worry from, from the point of genetics, because if the number of tigers will continue decreasing, then a time will come that we will not have any tigers. And if we will not have any tigers, from where we will get their DNA and gene, and from where we will see the another generation, the progeny. So they, they means their species will be extinct, right? Yes, so that is the most means uh, we can say the most burning issue with animals nowadays is most of the animals, they are having very less population, and it's a it's a matter of, uh, to think that why, what we will do in order to increase their population, because if we will not have those animals, how we'll have their another generation? We'll lose them, right? That's why. <clears throat> तो अब तक हमने जो देखा था वो माइक्रो EVOLUTION था। म-, मतलब कहने का क्या मतलब है? कहने का ये मतलब है कि चेंजेस जो थे वो बहुत स्मॉल थे, ठीक है, करेक्ट। पर अब जो हम देखने जा रहे हैं ये काफ़ी मेजर चेंजेस होते हैं, ठीक है। मैं आपको क्लियर क्लियर कुछ बातें समझा देता हूँ ऑलरेडी। अगर ऑर्गेनिजम्स में आगे जाके कुछ मेजर चेंजेस देखने को मिलते हैं ना, तो वो स्पीसिएशन कहलाता है या वो डिफरेंट स्पीसीज फॉर्म करती है। देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। आ, ये जो चीज़ आप पढ़ने वाले हो ना, मतलब ये मुझे इतना पसंद है और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी इसमें काफ़ी इंटरेस्ट लेकर पढ़ो कि ये पूरा लाइवली थिंग है। आप एग्जांपल्स अपने सामने देखते हो, राइट। मैं आपको बहुत सारे रिलेटेबल एग्जांपल्स दूँगा जिससे कि आप इस चैप्टर से अच्छे से रिलेट कर पाओगे और आ-, आसानी से चीज़ों को समझ पाओगे। देखो यहाँ हमने बीटल्स का एग्जाम्पल देखा था, तो उसमें नए स्पीसीज कैसे आ पाएँगे, नए, नए स्पीसीज बीटल्स के कैसे आ पाएँगे, ठीक है। क्लियर क्लियर एक चीज़ आसानी से समझ लेना, अगर दो ग्रुप बीटल्स का आपस में they cannot reproduce with each other, that means they belong to different species. What exactly it means? It means that if two species they are not able to reproduce, right? For example, Homo sapiens हमारा एक अलग स्पीसीज है, चिंपैंजीज का अलग स्पीसीज है। हम अगर आपस में रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते तो क्लियर क्लियर बात है कि हम, अब सीधी बात है कि मतलब हम अलग-अलग स्पीसीज को बिलोंग करते हैं। क्यों? क्योंकि हम रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। और अगर हम रिप्रोड्यूस कर सकते यानी हम सेम स्पीसीज को बिलोंग करते हैं, करेक्ट है। तो देखो कुछ सिनेरियोज यहाँ पे हम लोगों को समझना होगा, कैसे भाई वो दो बीटल्स अलग हो सकते हैं या दो ग्रुप बीटल्स का कैसे बन सकता है जो इनसेपरेट, जो स-, जो ऑब्वियसली एक दूसरे से बिल्कुल मिले ही ना फ्यूचर में कभी। In that scenario only they can not be, they they will not reproduce among themselves, right. तो देखते हैं कुछ कंडीशंस देखते हैं क्या होता है। <coughs> सॉरी, फॉर एग्जांपल बुशेस जिसमें बीटल्स फीड होती हैं वाइडली स्प्रेड है एक माउंटेन रेंज में, बहुत ज़्यादा है, तो उसमें क्या होगा, बीटल्स का जो पॉपुलेशन है बहुत बढ़ेगा, beetle population becomes very large as a result. पर जो बीटल्स होते हैं वो तो नियर बाय बुशेस को खाएँगे ना, तो they do not travel far. तो क्या होगा, यहाँ जैसे एक बहुत बड़ा एरिया है जहाँ पर कि छोटे-छोटे बीटल्स का ग्रुप है। अब ये बीटल, बीटल का लेवल ही कितना होता है कि जो माइग्रेट करेगा, छोटा सा जीव जंतु होता है ना, तो वो यहाँ से यहाँ तो माइग्रेट इतना आसानी से करेगा नहीं, उसको तो अपने आसपास खाने के लिए चीज़ें मिल रही हैं, वो खाएगा और शांति से रहेगा। <coughs> तो <coughs> उसमें क्या होंगे कि उसमें छोटे-छोटे नेबरहुड्स बन जाते हैं कि भाई ये ग्रुप है बीटल्स का, मान लेते हैं पचास बीटल्स का ग्रुप है, ये भी पचास बीटल्स का ग्रुप है, ये भी पचास बीटल्स का ग्रुप है, ये एक दूसरे से मिल नहीं रहे हैं, ये नेबरहुड में बस रह रहे हैं, ठीक है। और रिप्रोडक्शन की जब बात आती है तो ये सब पॉपुलेशन के अंदर ही होगा, ये तो इनके अंदर ही होगा reproduction, because obviously males and females of different different neighbourhoods और different different groups they will not meet with each other, right. So how they will reproduce among themselves. So reproduction will takes place among the subspecies, not subspecies, sorry, reproduction will takes place among the subpopulations, जो छोटे-छोटे पॉपुलेशंस के टुकड़े हैं अंदर, करेक्ट।
हाँ, अब हम देखते हैं कि जो कंडीशन बनता है, जो मैंने यहाँ अंडरलाइन ऑलरेडी किया हुआ है आप लोगों के लिए, an occasional adventurous beetle might go from one side to another. ऐसा तो नहीं है ना कि पॉसिबल ही नहीं है, हो सकता है कि भाई एक बड़ा तूफानी टाइप का बीटल हो, है माउंटेन ड्यू पी लिया हो और बोला कि नहीं भाई अब तो हम जाएँगे दूसरे जगह पे, ठीक है, तो वो दूसरे जगह पे चला गया हो, दूसरे सब, सब पॉपुलेशन के पास चला गया हो, ये भी एक सिनेरियो हो सकता है। जो बीटल कोशिश करते हैं दूसरे सब पॉपुलेशन के पास चले जाना और वहाँ पर वो जब लोकली रिप्रोड्यूस करेंगे, correct, that means there are two scenarios in this, दो सिनेरियो है देखो, एक तो ये है कि एक कोई एडवेंचरस बीटल जो है वो दूसरे सब पॉपुलेशन के पास चला गया, और या अचानक क्या होता है या कभी कोई सिचुएशन ऐसा आता है, नेचुरल सिलेक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, कि क्रोज का पॉपुलेशन जो है वो एलिमिनेट होने लगे उस एरिया में ईगल्स की वजह से, तो धीरे धीरे क्या होगा, <clears throat> बीटल्स की पॉपुलेशन जो है वो सडन बढ़ने लगेगी, और ऑब्वियसली क्योंकि क्रोज ही नहीं है तो ग्रीन वालों को कोई देखने वाला नहीं है, ग्रीन पॉपुलेशन बढ़ने लगेगा। मतलब किसी सिचुएशन में ग्रीन कम होने लगेगा और किसी सिचुएशन में ग्रीन बढ़ने लगेगा। यानी ये जो जेनेटिक ड्रिफ्ट है या नेचुरल सिलेक्शन है, कुछ भी बोलो, मतलब इसके दोनों अलग-अलग है। मेरे कहने का ये मतलब है कि जेनेटिक ड्रिफ्ट हो और, और ओके नेचुरल सिलेक्शन हो, कलेक्टिवली, कलेक्टिवली मिलकर ये क्या करते हैं, स्पीशिएशन की तरफ बढ़ाते हैं चीज़ों को। क्यों? क्योंकि ये जो आइसोलेटेड सब पॉपुलेशन है बीटल्स की, यहाँ पर ये जो आइसोलेटेड सब पॉपुलेशन होगी बीटल्स की, ये ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा और डिफरेंट होते जाएगी ना एक दूसरे के साथ से। एक दूसरे को अगर कंपेयर करें तो वो और डिफरेंट होता जाएगा। क्यों ऐसा होता जाएगा? क्योंकि कोई ना कोई ऐसा रीज़न हो रहा है जिससे कि ये सब पॉपुलेशन एक दूसरे से और दूर होते जा रहे हैं और <clears throat> इनमें कुछ माइनर चेंजेस आता जा रहा है कुछ प्रोसेस में, तो उनका चेंजेस अलग डायरेक्शन में बढ़ता जाएगा, इनका चेंजेस अलग डायरेक्शन में बढ़ता जाएगा, और धीरे धीरे ऐसा समय आएगा कि वो दोनों एक दूसरे से अलग हो जाएँगे, अलग इन the sense बिल्कुल अलग ही स्पीसीज हो जाएँगे, वो रिप्रोड्यूस तक नहीं कर पाएँगे एक दूसरे के साथ। वहाँ पर स्पीशिएशन स्टार्ट होता है। और अगर डीएनए चेंजेस, जो कि मैंने ऑलरेडी मेंशन किया, यहाँ पर अंडरलाइन किया हुआ है, पर फिर भी मैं आपको बताता हूँ कि अगर डीएनए चेंजेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा सीवियर हैं, बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जैसे कि नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स तक चेंज आ चुके हैं, तो जर्म सेल भी दोनों ग्रुप का एक दूसरे के साथ मिल नहीं पाएगा ना। अगर डीएनए में या क्रोमोसोम्स के लेवल में चेंजेस आ चुका है तो वो जर्म सेल्स तो फ्यूज नहीं हो पाएँगे एक दूसरे के साथ। So obviously it will lead to what, it will lead to speciation, a different species, right? <coughs> Correct. So what happens due to this natural selection? किसी एक पर्टिकुलर, यहाँ पर एग्जांपल में लिया गया है कि क्योंकि नया वैरायटी बन रहा है, या मैं क्लियर पढ़ के आपको बता देता हूँ तो ज़्यादा क्लियर होगा। और a new variation emerges in which green females will not mate with red males. समझ में आ रही है बात? ऐसा वेरिएशन आ जाता है, ग्रीन फीमेल जो है वो ग्रीन मेल्स के साथ ही मेट करेंगी, ग्रीन रेड मेल्स के साथ मेट नहीं करेंगी। तो यानी हमारा नेचुरली ग्रीन कलर ही सिलेक्ट हो रहा है।
करेक्ट है। तो इससे क्या हो गया, धीरे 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 ऐसा हो गया कि अगर रेड मेल और ग्रीन फीमेल मिलते भी हैं कहीं पर, so they will not reproduce, reproduce, but because this is not in their nature, right? So eventually what hap-, happened, we saw in front of us a new species, right? एक नया स्पीसीज बनते हुए हम अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। और ये क्यों बन रहा है? हमेशा दो रीज़न होता है, genetic drift and natural selection. Okay, <coughs> correct है। I hope you are, it's quite clear. What factors could lead to the rise of a new species? अभी मैंने बताया, genetic drift and natural selection. Will geographical isolation be a major factor in the speciation of a self-pollinating plant species? Why or why not? See, geographical isolation कोई major factor तो है नहीं, no, not at all. Why? Because if the plant is self-pollinating, then obviously everything is happening in the plant, right? So from what exactly is the thing with which it will be isolated? किससे आइसोलेट होगा वो? प्लांट में ही तो हो रहा है ना सेल्फ पॉलिनेशन, तो प्लांट किससे आइसोलेट होगा? प्लांट के टुकड़े हो जाएंगे, ऐसा थोड़ी होता है। So that is the only reason, because since self-pollinating pollination is all about in a single plant, right? Yes. So obviously, uh, geographical isolation has no role in this. Now, will geographical isolation be a major factor in the speciation of an organism that produces asexually? Why or why not? <coughs> In this particular question, the reason is yes. Geographical isolation will be, will be a major factor in the speciation of organism. Why? Because the same thing, asexual reproduction, or in particularly when I say about asexual reproduction, that means that they are reproducing without any partner. But when they will be geographically isolated, the way they are reproducing changes. और वो चेंज जो है वो स्लोली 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 बढ़ता ही जाता है, क्योंकि वो एक दूसरे के पास है नहीं। उनका the way they are living depends, the surrounding depends, okay, it also affects, right? So everything changes, and if everything is changing, so it will affect the way they are reproducing. Okay, correct. Now let's move to the latter part, the next part of this chapter, and that is evolution and classification. Okay, now <clears throat> everybody knows, and you also know, I think, that what is evolution. When organism is evolving, okay, there are some, uh, means continuously the body is undergoing changes, and everything, everything related to the organism is changing. And change, when I'm saying change, then it takes lakhs of years also, thousands and lakhs of years to bring that change. Okay, so what we'll do now, we will go a little bit back in time. हम समय में थोड़े पीछे जाएंगे और देखेंगे कि क्या प्लांट एनिमल्स में या ऑर्गेनिजम्स बोले तो ज़्यादा सही है, ऑर्गेनिजम्स में कोई रिलेशन भी है क्या? क्योंकि हमने अभी पढ़ा ना कि समय के साथ धीरे-धीरे स्पीसीज बदलते जाते हैं, चेंजेस आ जाते हैं पॉपुलेशन में और वो डिफरेंट डिफरेंट हो जाते हैं। तो समय के पहले अगर जाएंगे तो हो सकता है कोई ऐसा जो है ये पता चले कि अभी जो बहुत अलग-अलग स्पीसीज हैं उस समय में एक होंगे, तो धीरे-धीरे धीरे वो अलग हो चुके हैं अभी, ठीक है, ऐसा भी तो हो सकता है। So for that what will do, We can do this by identifying hierarchies of characteristics between species. तो हम चेक करेंगे क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक है। What are characteristics, by the way? Characteristics are details of appearance or behavior. In other words, a particular form or a particular function, right? That means what? That means what? आपका फिजिकल और मेंटल जो, जो प्रॉपर्टी कैरेक्टरिस्टिक्स है, जिस तरह आप बिहेव करते हो, जिस तरह आप अपीयर करते हो, वो फिजिकल हो गया, बिहेवियर आपका मेंटल भी हो गया साथ में, ठीक है। तो वो आपका कैरेक्टरिस्टिक्स बताता है कि सामने वाला किस तरह दिख रहा है और किस तरह से बिहेव कर रहा है, ओके, ठीक है। तो अगर कुत्ते के चार पैर होते हैं तो वो उसके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इंसानों के दो होते हैं तो वो हमारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, और हम इनमें तो काफ़ी डिफरेंट हैं, ठीक है। तो ये सब उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को हम कहते हैं। अब देखो, कुछ चीज़ें तो बेसिक होती है जो सब में होते हैं, जैसे the cell is the basic unit of life in all organisms, okay. Bacterial cells do not while, while the cells of most other organisms do. We are talking about nucleus. तो हम बोलो, तुम बोलोगे सर सेल तो सभी का बराबर है, तो सेल एक ऐसा प्रॉपर्टी है जो सभी के साथ है, पर ऐसा भी नहीं है। देखो सेल में सेलुलर लेवल में भी डिफरेंसेस हैं। बैक्टीरिया में सेल की में न्यूक्लियस ही नहीं है और बाकी सब में तो न्यूक्लियस होते हैं, जैसे हम अपना देखें तो उसमें तो न्यूक्लियस होते हैं, ठीक है। तो इसमें भी डिफरेंस है, यानी यहाँ भी स्पेसिएशन हो चुका है कई लाखों साल पहले, ओके। ना मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में देखो तो ये आता है सबसे पहला कि क्या वो फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। हाँ, वो एक पहला है। हाँ, ग्रीन प्लांट्स कर पाते हैं, बाकी तो नहीं कर पाते। तो these are the major speciations हम कह सकते हैं, जो डिफरेंसेस हैं इंसानों में, जानवरों में या कई ऑर्गेनिजम्स में। सिर्फ इंसान ही ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस अर्थ में रहते हैं, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस भी एक कैरेक्टरिस्टिक्स है जिससे कि हम स्पेशिएशन के बारे में समझ सकते हैं। स्केलेटन एक है, जैसे हम मेंशन्ड है, आइदर स्केलेटन बॉडी के इनसाइड है जो हम जैसा कि हमारा है, या बॉडी के आउटसाइड है जो कि ज़्यादातर सी क्रीचर्स में रहता है, ओके। पर हम कर क्या रहे हैं ये सब एग्जाम्पल्स में, डायरेक्ट पॉइंट पे आते हैं, okay. A boy, sorry, yes, a brother and a sister are closely related. Okay, mark this example very minutely. Okay, उनके कॉमन एंसेस्टर्स हैं उनके फर्स्ट जनरेशन में ही, यानी एक ब्रदर और सिस्टर क्लोजली रिलेटेड क्यों है? क्योंकि भाई उनके माँ बाप एक हैं, ठीक है। वो गर्ल और उसके फर्स्ट कज़न भी तो रिलेटेड हैं, पर कम रिलेटेड है उसके ब्रदर से, बिकॉज उनके ग्रैंड पेरेंट्स एक हैं, उनके पेरेंट्स एक नहीं है, ओके।
समझ में आ रही है बात? तो इससे हमें क्या पता चलता है कि स्पेशिएशन जो होता है वो उनके इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप को बताता है। ऐसा नहीं है मेरे इस एग्जांपल से या इस बुक में जो एग्जांपल दे दिया है इस जगह पे, इसका ये मतलब नहीं है कि brother sister first cousin second cousin का स्पीसीज ही अलग हो गया। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। ये इसको बताने का ये मतलब है कि हम जो रिलेटेड की बात करते हैं, जितना आपके प्रीवियस जनरेशन वाले सेम होंगे आप उतना रिलेटेड होगे। समय के जितना पीछे चलते जाओगे आपको आपका रूट मिलता जाएगा, और समय से जितना आगे बढ़ते जाओगे उतना आपको पता चलेगा कि अच्छा ये अलग-अलग स्पीसीज आखिर बने कैसे हैं, क्योंकि पहले कभी तो वो एक रहे होंगे ना, ठीक है, कहीं से तो वो स्टार्ट हुए होंगे ना। Okay, so we can thus build up small groups of species with recent common ancestors. अब मैं अगर कहूँ कि हम और चिंपांजी ज़्यादा रिलेटेड हैं, जैसे कि एक ब्रदर सिस्टर रिलेटेड होते हैं, पर हम और डॉग्स तो रिलेटेड नहीं है, ठीक है, हम और डॉग्स तो रिलेटेड नहीं है। तो हमारा कुछ कुछ हमेशा क्या होता है, आप जब इस चीज़ों को स्टडी करते हो तो ग्रुप्स बना दिया जाता है जो कि कॉमन एंसेस्टर्स उनके हैं, जो रिसेंट कॉमन एंसेस्टर्स हैं। हो सकता है कि करोड़ों अरबों साल पहले अगर हम चले जाएँ तो हम डॉग्स से भी रिलेटेड हों। सेलुलर लेवल की बात कर रहा हूँ मैं, ना कि फिजिकल अपीयरेंस की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। ओके, <clears throat> तो यहाँ पर इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स को देखने के लिए आ, हमको कुछ पॉइंट्स क्लियर करने होंगे। जैसे कॉमन एंसेस्टर्स की हम बात करते हैं कि जहाँ कॉमन एंसेस्टर्स हों, इमीडिएट कॉमन एंसेस्टर्स हों, तो वो और रिलेटेड होंगे। तो ये चीज़ देखो, consider the fact that mammals have four limbs. Mammals के चार लिम्ब होते हैं। हाँ, वैसे तो बर्ड्स के भी होते हैं, रेप्टाइल्स के भी होते हैं, एम्फीबियंस के भी होते हैं, करेक्ट। तो बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो लिम्स का सिमिलर है, पर अलग-अलग एक्टिविटी या फंक्शंस को करने के लिए वो इवॉल्व हुए हैं, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर सिमिलर है और उनको कहा जाता है होमोलोगस कैरेक्टरिस्टिक्स या homologous organs. Homologous organs means the structure will be same but the function will be different. Okay, just like the feathers, और we can say yes the feathers और द लिम्स, जो हाथों वाला एरिया होता है ना, आगे फॉरवर्ड लिम्स होते हैं। बर्ड के देखो, ह्यूमन के देखो, लिजर्ड के देखो, फ्रॉग के देखो, तो तुम देखोगे कि इसके बेसिक स्ट्रक्चर्स तो लगभग सबके सेम ही है, पर चारों का काम अलग है। समझ पा रहे हो? चारों का काम अलग है। So when work is different but structure is same, then that is known as homologous organs. Okay okay, अब यहाँ आ जाओ, बर्ड्स के जो विंग होते हैं और बैट के विंग को देखो, क्या इनका स्ट्रक्चर सेम है? Wings of bats are skin folds stretched mainly between elongated fingers. Birds में देखो तो फिदरी कवरिंग होता है आर्म में, डिज़ाइन जो है वो बहुत डिफरेंट है। The designs of the two wings, the structure and components are thus very different.
पर वो सेम दिखते हैं कि उनका काम एक है ना, इसलिए। So they have common use for flying, so their work is same, but their structure और we can say their origins are not common. Same origin से नहीं आते हैं, ये होते हैं हेटेरोजीनियस ऑर्गन्स। या तुम इसको इस तरह से समझ लो, एनालॉगस कैरेक्टरिस्टिक्स। exam में क्वेश्चन आता है, या one thing is very important, I use the word heterogeneous, don't write it, okay, ठीक है, वो मैंने गलती से मिस्टेक कर दी, मतलब कि प्रोनाउंस कर दिया था, तो वो होता है एनालॉगस, करेक्ट है। ये मैं हाईलाइट भी करके आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर वो वर्ड लिखा हुआ है एनालॉगस कैरेक्टरिस्टिक्स। तो आप जानते हो होमोलोगस ऑर्गन्स वो होते हैं जिन ऑर्गन्स के, यस अभी मैंने बताया था थोड़ी देर पहले कि होमोलोगस ऑर्गन्स उसे कहते हैं जिन ऑर्गन्स के वर्क तो अलग अलग हैं और उनके स्ट्रक्चर सेम होने चाहिए, और एनालॉगस उसका उल्टा होगा जिनका स्ट्रक्चर सेम दिख रहा है पर काम अलग अलग है, ठीक है, वही है, करेक्ट है। नाउ फॉसिल्स, फॉसिल्स तो ऑर्गेनिजम्स जो पहले मर चुके हैं उनके बोन्स के स्टडी को कहते हैं, ठीक है। Just like this, when organisms die their bodies will decompose obviously. The body or at least some parts may be in environment that does not let it decompose completely. So what are those parts which will not decompose completely? Obviously the bones. जैसे कि डेड इंसेक्ट जो है वो मड में ट्रैप हो गया, हॉट मड में, तो वो नहीं डिकम्पोज होगा जल्दी। बर्फ़ में अगर कोई दफन हो गया, बर्फ़ में गिर गया, बर्फ़ उसके ऊपर से ढका गया, नहीं डिकम्पोज होगा जल्दी, ठीक है। जैसे आप लोगों ने अगर, अ, जुरासिक पार्क देखा है तो उसमें एक वैक्स की तरह में, वैक्स जैसे स्ट्रक्चर में एक मच्छर अंदर ट्रैप हो जाता है, जिसका डीएनए को निकाल के वो डायनासोर का क्या क्या कहते हैं ना उसमें, क्या डायनासोर्स को बनाते हैं। Okay, that is a fictional movie, but what I am trying to say that is important. Okay, तो जो प्रिजर्व्ड ट्रेसेस होते हैं ऑर्गेनिजम्स के, okay, so all the preserved traces of living organisms are called fossils, correct है, यस, ओके। <clears throat> सो मेथड क्या है जिससे ये पता करें फॉसिल कितना पुराना है? अर्थ को डिग करेंगे, फॉसिल को फाइंड करेंगे, और जो हमसे जितना नज़दीक होगा वो उतना रीसेंट होगा, और जो डीपर डीपर लेयर में होगा वो उतना पुराना होगा, करेक्ट ना। Another method is little bit more like chemistry की तरह हो जाता है। दूसरा मेथड है फॉसिल को डेट करने का, detecting the ratios of different isotopes of the same element in the fossil materials. तो आप आइसोटोप्स के रेशियोज को निकालोगे दिस एंड दैट, तो उसमें डिटेलिंग में भी हमको नहीं घुसना है, ठीक है। और यहाँ आप देख सकते हो कि जो सबसे लास्ट में होता है वही सबसे डीपर होता है। इस डायग्राम से क्लियर क्लियर हमें पता चलता है।
करेक्ट है। How exactly EVOLUTION happens in stages, इस बारे में हम चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान से समझना, आप लोगों को ध्यान से समझना है, क्योंकि ये जो पार्ट है ये काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है कुछ बच्चों के लिए, और अगर कोई समझ जाए तो काफ़ी ईजी है, बहुत ईजी है। EVOLUTION by stages, why, why EVOLUTION is given by stages. For example, यहाँ पर सबसे पहला एग्जाम्पल जो उसने लिया हुआ है ना, वो एक आई का लिया हुआ है कि ये क्वेश्चन दिमाग में आता है कि आई तो एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गन है, राइट। तो मैं आपको सिर्फ एक एग्जाम्पल देके समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ऐसा तो है नहीं कि कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें आँखें नहीं हैं, ठीक है ना, लाइट, अ, आइज़ नहीं है, और सडनली उनके नेक्स्ट जनरेशन से बड़े बड़े दो ठो आँख आ गए, हाँ, ऐसे तो होगा नहीं, okay, it's not possible. So, uh, so what exactly is the process for this now? ऐसा तो बिल्कुल होगा नहीं। तो फिर प्रोसेस क्या है कि स्टेजेस में धीरे धीरे ये चीज़ें आई होंगी, ठीक है, क्योंकि EVOLUTION स्टेजेस में होता है। क्यों? क्योंकि एक सिंगल डीएनए चेंज से, एक सिंगल डीएनए चेंज होने की वजह से कॉम्प्लेक्स ऑर्गन्स अचानक से तो नहीं बन जाएँगे ना, ठीक है। तो वो धीरे धीरे होता होता है। जैसे कि कुछ ऑर्गेनिजम्स में आई के शेप में अगर आपको कुछ दिख रहा है, वो एग्जैक्टली आई का फंक्शन नहीं करता होगा। ऐसा नहीं है कि जब कि सब जानवरों में अचानक से आँखें आ गई और वो आँख एकदम हाई डेफिनेशन कैमरा की तरह आँखें काम कर रही हैं, रात में भी देख रहे हैं वो, दिन में भी, अ, मतलब कि बहुत ही अच्छा विजन है, this, this and that. No, no, it doesn't happens like that. Okay, uh, everything has a process. So obviously it will go through a st-, go through steps also, right? तो जैसे ये एग्जांपल यहाँ पर देख रहे हो ना आप, फ्लैटवर्म, इसकी आँखों को अगर आप ध्यान से देखो तो ये इंसानों की आँखें जैसे दिख रही हैं, पर ये आँख नहीं है, ये आँख, आँख के patch, patch means just like spots, eye spot की तरह वो रहते हैं, जिनका काम सिर्फ लाइट को डिटेक्ट करना होता है, उनसे वो देख नहीं पाता। तो आपको लग रहा है कि वो कोई आँख है, पर वो आँख है ही नहीं। तो इस तरह से आँखें जो हैं, आइज़ जो हैं, वो डेवलप हुई हैं स्लोली। सिमिलरली यहाँ पर एग्जाम्पल लिया गया फीदर्स का, कि जैसे फीदर्स होते हैं वो जानवरों को, पर्टिकुलरली अगर हम बात करते हैं तो बर्ड्स को, ठीक है, उनको ठंड में से बचाने के लिए, अ, स्टार्ट हुआ था, यानी कि वो इवॉल्व किए थे उस चीज़ को, ठीक है, इवोल्यूशनरी प्रोसेस के थ्रू उनके अंदर ये क्वालिटी आया था कि उनके शरीर में फीदर्स हों, पर फीदर्स का पहला काम ये था कि वो उनको ठंड से बचाए, ना कि उड़ने के लिए, करेक्ट। पर later as I told, due to EVOLUTION through steps they started, they just they used feathers for flying as well, ठीक है, समझ में आ रही है बात? ओके, तो इन्हीं से ही हम देखते हैं कि कुछ, कुछ डायनासोर्स हैं जिनमें फीदर्स थे। देखो ये फॉसिल में देख रहे हो आप, ये फीदर्स के ट्रेसेस दिखाई दे रहे हैं। इससे ये पता चलता है कि बर्ड्स एंड डायनासोर्स और reptiles you can say are closely related, क्योंकि उनके, उनकी जो कहीं ना कहीं जो जड़ है, जो रूट है, वो एक दिख रही है, राइट। ठीक है, तो ये सारे इवोल्यूशनरी ट्रेसेस जो है वो ये पता करने में हमें हेल्प करते हैं कि कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं जिनके कॉमन एंसेस्टर्स रहे हैं, या कॉमन अगर नहीं भी हो तो रिलेटेड एंसेस्टर्स रहे हैं, ठीक है ना। जैसे कि मैं ये तो नहीं कह सकता ना कि चिंपैंजीज जो हैं वो डॉग से ज़्यादा रिलेटेड हैं और इंसानों से ज़्यादा रिलेटेड नहीं है, तो क्लियर क्लियर बात है कि इंसानों से ज़्यादा रिलेटेड है वो, ठीक है। थ्रू कॉमन एंसेस्टर्स हम ये जान पाते हैं, करेक्ट ना। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एक फूड का जो होता है ना, हमारे फूड में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है जिसको हम कैबेज कहते हैं, ठीक है। उसमें हम देखते हैं कि किस तरह से आ, कई सालों में हमने कुछ इवोल्यूशनरी डेवलपमेंट्स देखे हैं कैबेज में। पर ख़ास बात इसमें यह है कि वो सारे के सारे जो है वो आर्टिफिशियल सिलेक्शन है रादर देन नेचुरल सिलेक्शन, जिसको कि हम कह सकते हैं अपने आम भाषा में कि हाइब्रिड है। इंसानों ने उन्हें ईजाद किया है या इंसानों ने उन्हें डेवलप किया है, नॉट नेचर, <coughs> ठीक है, <coughs> करेक्ट ना। So what's the first thing here, कुछ फार्मर्स को ये चाहिए था, देखो मैंने ये ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, some farmers have wanted to select for very short distances between leaves, पत्तों में ज़्यादा डिस्टेंस ना हो, शॉर्ट डिस्टेंस हो, तो उन्होंने कैबेज बनाया जिसको हम खाते हैं। कुछ को लगता था कि भाई फ्लावर डेवलपमेंट बहुत अरेस्टेड होना चाहिए। What is arrested flower development, if you see then you can understand. See इसका, इसके जो पत्तों को देख रहे हो आप कितना डेंस है, ठीक है। तो इस तरह के पत्ते चाहिए थे, इस तरह का स्ट्रक्चर चाहिए था, तो उन्होंने ब्रोकली को ब्रेड किया, ब्रोकली को ब्रेड किया, ब्रोकली जानते ही होंगे, ठीक है। अब उसके बाद उन्होंने कॉलीफ्लावर बनाया, ठीक है। स्वलन पार्ट्स चाहिए थे तो कोलराबी बनाया, लार्जर लीव्स चाहिए थे तो काले बनाया, एंड लीफी वेजिटेबल चाहिए थे। तो कहने का मतलब है आपको ये सब नाम याद नहीं करना और ना ही आपको रट्टा मारना है पूरी तरह से इस एग्जाम्पल को। कहने का ये मतलब है कि according to our need and according to our requirement we have we are changing evolution process. Okay, हम अपने तरफ से ऑर्गेनिजम्स में कुछ चेंजेस ला रहे हैं, यानी हम क्या कर रहे हैं, उनके डीएनए और जेनेटिक्स के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, यानी हम उनके अंदर चेंजेस लेकर आ रहे हैं जो कि ऑब्वियसली इवोल्यूशनरी चेंजेस हो जाते हैं, क्योंकि वो नया नया ब्रीड बना रहे हैं हम, राइट, यस। और ख़ास बात यह है कि इन सब के एंसेस्टर से की है, एक से हम इतना बना रहे हैं और ये नेचुरली भी नहीं बन रहा, हम बना रहे हैं, right. So this is quite fascinating to see this kind of things. Okay, आप देख रहे हो ना इन सारी चीज़ों को। ओके, अब अगर आपको इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप चेक करना है, जानना है, तो आप एक और आइडिया को समझ सकते हो। And the idea was the quite, हम कह सकते हैं the first idea that we discussed in this chapter, ठीक है, चेंजेस इन डीएनए हमने पढ़ा था। Changes in DNA, they are the basic events in evolution, basically they are bringing changes, तो उससे भी हम ट्रेस कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम अगर चिंपैंजीज के डीएनए को देखें और अपने डीएनए को देखें, ह्यूमंस के डीएनए को देखें, तो हम देखेंगे कि यस इनमें कुछ कुछ सिमिलैरिटीज़ भी हैं और कुछ कुछ चेंजेस भी हैं, तो बहुत आसान होता है। पर हम अगर डॉग्स के डीएनए को देखें और इंसानों के डीएनए को देखें तो जो कॉमन पार्ट्स होंगे वो उतने ज़्यादा नहीं होंगे जितने कि हम चिंपैंजीज के साथ देखते हैं common parts, correct. So this, these are the evolutionary steps that we can see. Okay, now give an example of characteristics being used to determine how close two species are in evolutionary terms. आप फीदर्स का एग्जांपल दे सकते हो, अगर आप चाहो तो इसमें एग्जांपल ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स बोला है तो आप होमोलोगस एनालोगस का दे सकते हो, <coughs> right. Can the wing of a butterfly and the wing of a bat be considered homologous organs?
Yes, you, you already know that what exactly is homologous organs, right? Homologous उन्हें कहा जाता है जिनका काम एक हो। हमको काम से मतलब है। अगर काम एक है they are homologous. If the work is not same, rather the structure is same only, then they, they are heterologous. Sorry, not heterologous, analogous. Okay, क्योंकि होमो के साथ हेटेरो बोलते बोलते आदत हो गया, ठीक है। तो can the wing of butterfly and the wing of a bat, what exactly is the work of, uh, wing of a butterfly and wing of a bat? The work is same, they use them to fly, right? So obviously they are homologous organs, correct? What are fossils? Fossils जो remains होते हैं, they are the dead remains, the remains that are present that haven't decomposed completely. Okay, and how do they tell us about the process of evolution? Process of evolution के बारे में वो कैसे बताते हैं? क्योंकि जो हमारे फॉसिल्स होते हैं उनकी अगर उन पर हम रिसर्च करें तो उनके डीएनए से हमें पता चलता है, उनका कार्बन डेटिंग अगर हम करें तो उससे पता चलता है। बट बुक में एग्जैक्टली जो चीज़ें लिखी गई हैं, it's, it's better that you will write that. Okay, okay, so this one, if we dig into the earth and start finding fossils, ये भी आप रीज़न दे सकते हो कि the fossils that we are getting in lesser depth, they are more recent, and the fossils that we are getting at more depth, they are more old. So with this or like this, they just give us uh, estimate of the time and, uh, basically how old they are, right? तो वो टाइम का एस्टिमेट लगाने में बहुत हेल्प हमें करते हैं, correct? Now evolution should not be equated with progress. This is one of the most important topics here. आप बोलोगे सर लास्ट में काहे का इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आ गया, लास्ट में तो आसान होता है, ठीक है ना, हम तो समअप करेंगे, समअप करेंगे, बिल्कुल समअप कर रहे हैं हम इसको, ठीक है। बट इसके साथ साथ आपको ये चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। कई बच्चे क्या लास्ट में चैप्टर में आते आते तो उनका एनर्जी डाउन हो जाता है और वो लास्ट की चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं, कहते हैं कि वो इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो, evolution should not be equated with progress, इसका ये मतलब नहीं है। इसका मैं सिंपल एग्जाम्पल दूंगा, ह्यूमन बींग्स, ठीक है। क्यों ह्यूमन बींग्स का मैंने एग्जाम्पल दिया? अगर मैं आपसे कहूँ कि हम बहुत ज़्यादा अच्छे से इवॉल्व हुए हैं, most developed organisms in this earth, तो क्या इसका ये मतलब है कि हम बाकियों से सुपीरियर हैं? Okay, correct? Are you getting what I am trying to say? See this one.
ऊपर बैठ जा मेरी सुप्रिया। ऊपर बैठ जा, ऐसे अच्छी ऐसे।
So basically when we are seeing here, so animals and, uh, no sorry, तो जब हम यहाँ पर देखते हैं चिंपांजीज और ह्यूमन बींग्स के बारे में, तो दोनों के एंसेस्टर्स एक हैं, ओके, और उनके जो एंसेस्टर्स थे उनको ना तो हम ह्यूमन के कैटेगरी में रखते हैं, ना ही चिंपांजी के कैटेगरी में रखते हैं, पर उनसे हम इवॉल्व हुए अलग, चिंपांजीज इवॉल्व हुए अलग, ओके। तो इसका क्या ये मतलब है कि हम प्रोग्रेस कर गए और चिंपांजीज प्रोग्रेस नहीं किए?
ओके, तो इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होता कि those who are having older body designs, simpler body designs, they are inefficient. हमारा बॉडी डिज़ाइन जो है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है तो हम बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हैं, ठीक है। अगर मैं दौड़ लगवाऊँ, ताकत के बीच में मुकाबला करूँ, so the chimpanzees, gorillas are more stronger than us, right? They are quite more stronger than us. Yes. अब एक और एग्जांपल देता हूँ मैं, बैक्टीरिया की बात कर लो। ये उन जगहों में रहता है जहाँ पर इंसान रहने की सोच भी नहीं सकता, द मोस्ट इनहॉस्पिटेबल हैबिटेट्स, चाहे वो हॉट स्प्रिंग्स हो, चाहे वो डीप सी थर्मल वेंट्स हो, चाहे आइस हो एंटार्क्टिका की, चाहे आर्कटिक की, कहीं भी बोलो बैक्टीरिया रह लेता है। आप तो बड़े प्रोग्रेस किए हुए और बड़े इवोल्यूशनरी स्टेप्स से गुजरे हुए और बहुत ही वेल डेवलप्ड ऑर्गेनिजम्स हो, आप रह पाते हो क्या? आप रह पाओगे आइस इन अंटार्कटिका के आइस में या डीप सी मीन्स ओशियन में? नहीं रह पाओगे, राइट। तो हम ये बिल्कुल भी नहीं कह सकते कि जिसने इवॉल्व बेटर तरीके से किया है वो ज़्यादा एफिशिएंट है, वो ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है, वो ज़्यादा प्रोग्रेस कर रहा है, वो ज़्यादा डेवलप है, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। आई होप इससे आपको ये सारी चीज़ें पता चल गई होगी। अब आते हैं हम ह्यूमन EVOLUTION में। देखो ह्यूमन EVOLUTION की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ ह्यूमन रेसेस को हम हमेशा कंसिडर करते हैं, राइट। कुछ को हम कहते हैं भाई ये येलो है, कुछ वाइट है, कुछ ब्राउन है, कुछ ब्लैक है, पूरा एकदम कलर वलर हम लगा देते हैं। ऐसा लगता है कि हम इंसानों के बारे में नहीं, किसी, अ, कलर के बारे में बात कर रहे हैं, राइट, कि स्केच पेन के बारे में बात कर रहे हैं, येलो है, वाइट है, ब्लैक है, इस तरह का। देखो इसका सिंपल मतलब क्या है, there is no, just a second, sorry, there is no biological basis to the notion of human races. There is no biological basis to the notion of human races. Human race अलग नहीं है, सब एक है, क्योंकि सबका स्पीसीज एक है। अगर मैं बोलूँ कि अफ्रीका में रहने वाला एक आदमी होमोसेपियंस है, तो वही इंग्लैंड में रहने वाला एक गोरा भी तो होमोसेपियंस है, ठीक है। वैसे ही फिलीपींस में रहने वाले लोग जो हैं वो भी तो होमोसेपियंस हैं, ठीक है। तो सारे के सारे हम जो हैं वो सेम स्पीसीज को बिलोंग करते हैं, ठीक है। समझ में आ गई बात? देखो यहाँ पर वही चीज़ मेंशन किया गया है कि भले ही आप कहीं भी रहते हो, आप इवॉल्व हुए हो अफ्रीका से, ठीक है, आपका जो स्टार्ट हुआ है ना, डेवलप हुआ है, इवॉल्व मतलब EVOLUTION आपका स्टार्ट होता है अफ्रीका से, तो हम सब होमोसेपियंस ही हैं, ओके, क्योंकि वहीं से हम बाकी जगहों पे गए, करेक्ट है। So human beings basically when they started moving from Africa, तो सब अपने अपने डायरेक्शन में चले गए, कोई कहीं गया, कोई कहीं और गया, सबने अपने तरीके से बेटर लाइफ जीने की कोशिश की और मीनवाइल नेचर ने अपना काम किया और हमें अकॉर्डिंगली इवॉल्व कर दिया हमारा इन्वायरमेंट के according. That's the only thing. Species में कोई चेंजेस नहीं आए, we all are humans, okay. Only according to the place where we live in, our body has adapted that particular environment, right. बस यही है, करेक्ट है।
Why are human beings who look so different from each other in terms of size, color and looks said to belong to the same species? Why? <laughs> Because these looks are not bringing any changes to the DNAs and the species, right? These looks are only there according to the environment. एक अफ्रीकन आदमी, I shouldn't say that because I am a teacher, but if African आदमी looks black and they are so tall, right? Both for male and females. So they are stronger, taller, darker than us. Why? Because the environment is like that, okay? इसमें कुछ species के अंदर changes नहीं आ रही है, ठीक है। In evolutionary terms, can we say which among bacteria, spiders, fish and chimpanzees have a better body design? Why or why not? See, we can't say, um, they which have a better body design and uh, सारी टर्म्स में बोला गया है ना क्वेश्चन को, तो हम कैसे कह सकते हैं कि which has a which have a better body design, right? हर कोई, हर ऑर्गेनिज्म EVOLUTION के अकॉर्डिंग और बेटर अपने इन्वायरमेंट को सूट करने के लिए के हिसाब से उनकी बॉडी डिज़ाइन तय की जाती है, राइट? तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है that someone is better than the other, okay, according to the environment and according to the evolutionary steps that they followed, okay, उसके हिसाब से उनकी बॉडी डिज़ाइन होती है। सो देयर इज नो रीज़न, ठीक है। यानी इसका आंसर होगा no, we can't say that among these organisms one organism is having a better body design than the other, okay, clear? Okay then, so it was nice interacting with you all children, okay, and we'll soon meet in our next topic, okay. Uh, okay, so okay, it was nice teaching you all, quite nice feeling. उसके बाद हम अब क्या करेंगे, अब हम नेक्स्ट चैप्टर में दोबारा से मिलते हैं। तब तक आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए, exam तो आपके पास आ ही चुका है, correct? Okay then, bye bye.